हेलो जी, राम राम, कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है Anika antil family vlogs में। तो ये देख लो भाई हमारा फाइनल घर, तो ऐसे दिखता है दूर से, और मोर आए हुए हैं छत पे, ये देखो। तो ऐसे करके है। तो ये वाला कमरा है जिसमें बेड डला हुआ है इस कमरे में। तो अभी तक है ना, मतलब ये सफ़ेदी वगैरह रहती है अभी होनी। और बच्चे अपना मस्ती कर रहे थे, खेल रहे थे। वंशु है ना अनिका के साथ पूरी मस्ती करने में लगा हुआ था। तो ये अपना मज़े कर रहे हैं आराम से। बस सारा दिन बच्चों का ऐसे ही रहता है, नहीं मानते किसी की भी, तो अपना मस्ती में लगे पड़े थे ये। तो भाई ये क्लिप थी थोड़ी थोड़ी मेरे पास। और अब हम करने जा रहे हैं shopping मम्मी के साथ, दोनों बच्चे हैं मेरे साथ, तो इनको तो कहाँ छोड़ के जाते, फिर इस करके हम इन दोनों आने ले गए, क्योंकि इनके भी कपड़े लेके आने थे, अनिका के भी, और इसके वंशु की भी एक ड्रेस लेके आनी थी और करण की। तो तीनों के मैं कपड़े लेके आई थी और अपने लिए भी लेके आई थी। तो दोनों बच्चे मेरे साथ ही हैं और मम्मी भी है साथ में, तो हम अपना मस्ती करने में लगे हुए हैं। तो ऐसे ही सामान वगैरह लेके आना था, तो इस वजह से फिर मम्मी चले साथ में, तो shopping कर लेते हैं, क्योंकि सूट वगैरह, सूट तो मैंने सिलवाए नहीं थे, क्योंकि एक दो दिन ही टाइम लगा था जाने का, तो इस वजह से सूट तो फिर मैंने घर आके ही सिलवाए हैं। और shopping भी भाई मैंने क्या क्या सूट लिए, कौन कौन सी ख़रीदे हैं, तो वो सब भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, लेकिन वो नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी मैं आप लोगों के साथ कि मैंने कौन कौन से सूट लिए हैं। और एक दो तो मैंने सिलवा भी लिया है, पर और रहते हैं अभी सिलवाने। तो गर्मी के ही सूट देखे हैं ज़्यादातर, ज़्यादा ताव झाम मैंने देखा नहीं है, क्योंकि गर्मी का मौसम है, तो इस टाइम पे गर्मी के ही सूट चलेंगे, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट कॉटन का ही कपड़ा। तो ऐसे करके मैंने तीन चार सूट लिए थे, जो कि अभी मैंने सिलने दे रखे हैं। भाई वीडियो इसलिए लेट आ रही है क्योंकि बस ऐसे ही थोड़ा बहुत से काम वाम ऐसे ही चले हुए हैं, तो बहुत सारे सूट थे। तो अब हम घर आ चुके हैं shopping करके। तो ये तोता बांधना था, क्योंकि जब भी नया घर बनता है तो तोता वगैरह बांधते हैं, तो बहन ही बांधती है जैसे लड़की मायके में, तो वो रहता था, तो ऊपर भी बांध बांध दिया है और नीचे भी बांध दिया था। तो इस करके एक दिन वैसे हमें हो चुका था। फिर हम मार्केट गए थे, तो मार्केट से फिर हम लेके आए थे। तो फिर मैंने सोचा मैं कहा चलो बांध देती हूँ, और बस मज़ा आया, काफ़ी अच्छा लगा वहाँ पे। तो वैसे तो पहले भी बना हुआ था ये, लेकिन अब बाद में भी बनाया है तो सही हो गया है। अब तो फाइनल मतलब रहता ही है अभी तो फ़िलहाल, लेकिन मेरा टाइम कम था तो इस वजह से मैं थोड़े ही दिन रही हूँ। वहाँ पे एक दो दिन ही टाइम लगता है क्योंकि यहाँ पे भी खाने वाला बनाने के लिए कोई नहीं है तो इस वजह से तो इनको रोटियों की दिक्कत हो जाती है तो मैं इसलिए मैं ज़्यादा दिन नहीं रह सकती अपने घर पे। तो बस गर्मी वैसे थी तो ठीक है, एक दो दिन ही वैसे सही है। तो मैं यहाँ पे ऊपर बाँध दूँगी अब तोता। तो वंशु वंशु की मम्मी अंदर थी तो अंदर से आ रही थी वंशु की मम्मी और यानी मेरी भाभी। तो ये मैं पीछे कर रही थी क्योंकि मेरे को यहाँ पे तोता बांधना था। फिर देखो मैंने बाँध दिया है तोता ये। तो ऊपर वाला जो फाइनल लुक है वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि कैसा बना है, क्या बनाया है। तो ये कमरा है ऊपर, एक कमरा ये बनाया है और ये पहले वाला कमरा है जो बना हुआ है। इधर से ये पौड़ियाँ ऊपर जा रही हैं तो काफ़ी सही बन गया ऊपर का भी खुला हवादार। और वंशु ने देख लो पूरी मस्ती करने में लगा हुआ है, ये नहीं टिकता कहीं भी, कहीं भी नहीं टिकता है। ऐसे ही बस ये दोनों साइड है ना खिड़कियाँ करती हैं ताकि हवा अच्छी आए। वहाँ पे उस साइड भी और इस साइड भी, दोनों साइड खिड़कियाँ हैं ऊपर वाले कमरे में। और यहाँ से भी पूरी दीवार दिखती है, दीवार क्या मतलब ये दीवार के साथ पूरी सड़क दिखती है। और ये पीछे की साइड का है ये वाली जगह, ये ना गली पे है। और पौधे देखो कितने अच्छे खिले हुए हैं, फूल वगैरह भी खिले हुए हैं। और ये साइड में यहाँ पे बाथरूम बनाया है, पानी का मटका रखा हुआ है, ये मंदिर के लिए बनाया है ये जगह, तो मंदिर के लिए काम आ जाएगी क्योंकि जैसे जोत वगैरह लगाते हैं तो उस लिए। तो काफ़ी सही बन गया है अब, ठीक है, अपने रहने लायक हो गया है इनका, अपना मज़े से कैसे भी रहे अपना मौज मस्ती में। ये यहाँ पे बाथरूम बनाया है। और ये देखो सड़क का नज़ारा, ये ऐसे दिखती है, मतलब हमारा ना ऑन the road ही घर है और तो धूल मिट्टी भी वैसे ज़्यादा आती है तो इस करके फिर अपना ठीक है चलती रहती है सवारी वगैरह। ये बाथरूम बनाया है और विद अटैच मतलब लैट्रिन है ये। तो ये वैसे बाथरूम अंदर की साइड भी है उस कमरे में भी, लेकिन यहाँ पे भी ये बना दी है सीट, बाथरूम और लैट्रिन दोनों साथ में बना दी है, एक नीचे हो गया है एक ऊपर हो गया है, तो ऐसे करके बनाया है ये घर। तो अभी यहाँ पे अभी रहता है फर्श आना, तो वो एक दो दिन में दे देगा मिस्त्री, तो अपना सही बन गया है। बच्चे यहाँ पे देखो खेलते रहते हैं, ये छोटे छोटे बच्चे अपने सड़क पे आए हुए हैं, ये ऐसे करके हैं, मतलब ये मेरे चाचा ताऊ और के घर हैं यहाँ पे। और अनिका ने देख लो, अनिका पूरी मस्ती करने में लगे हुए, अनिका का पूरा मन लगा हुआ था वंशु के साथ, तो ये बिल्कुल भी बोर नहीं हुई वहाँ पे, तो अच्छे से इसका मन लग गया था।
तुलसा रखी हुई है। तुलसा बहुत अच्छे से खिली हुई थी, लेकिन जो हमारे वाली तुलसा है ना वो तो होती ही नहीं है, पता नहीं क्या दिक्कत हो रखी है, क्या प्रॉब्लम है। अब फिर अब नहीं लगवाई थी, वो भी नहीं चली। तो इस साइड शाम हो चुकी थी, तो फिर चाय वगैरह बना दी थी। मतलब फिर चाय लेने के लिए हम यहाँ पे ये खाट थी ना जो उस साइड रखी हुई थी, तो इस साइड कर रहे थे इसको। तो अब बैठ के चाय वगैरह पी लेंगे, मज़े से चाय का इंजॉय करेंगे। तो भाई जिसने चैनल ना सब्सक्राइब किया हो तो चैनल ना सब्सक्राइब कर दियो, वीडियो ने शेयर किया करो ज़्यादा से ज़्यादा और लाइक किया करो। वीडियो अगर पसंद आती है तो कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि हाँ भाई। और ये मोर आए हुए थे, आप लोगों को मैं मोर दिखा रही थी, तो आते रहते हैं। शाम को मौसम अच्छा हो रखा था। तो ये बाहर का फाइनल लुक है, जैसे ये टाइल वेल लगाई है तो काफ़ी अच्छी लग रही थी। ये गैलरी है, ये ऊपर से ऊपर जीना जा रहा है, ये अंदर जाने के लिए गैलरी है और साइड में ये कमरा है। तो भाई ये ऐसे ही हो रखा है क्योंकि हमने जाने की तैयारी हो रही थी और सोए थे, सुबह सुबह का टाइम था, तो सारा सामान ऐसे ही बिखरा पड़ा है। तो मैंने बैग वगैरह अपना पैक कर लिया है। तो ऐसे करके ये कमरा तैयार हुआ है। ये गैलरी है, तो गैलरी में ये नीचे जो पौड़ी चढ़ रही थी ना, उसी के नीचे ये लैट्रिन बाथरूम बनाया है। तो यहाँ पे इंग्लिश वाली जो ये है लैट्रिन वो रख दी है। तो ये पाइप है ना, अभी तक गैस की यहीं पे है, तो इस करके गैस यहीं रखी हुई है, रसोई में नहीं रखी है। ये हमारा टीवी रखा है और डैग ये स्पीकर है, क्योंकि रोहित पहले गाड़ी ले रहा था तो उस पर रखे हुए थे उसने। तो ये गैलरी ऐसे करके ये फ़ोटो लगी हुई है हमारी, पापा को शौक़ है फ़ोटो वगैरह खिंचवाने का, तो इस वजह से ये रखी हुई है। फ़ोटो मैं आप लोगों को दिखा रही थी, एक फ़ोटो मेरी बहुत पुरानी है, इसमें देखी भी होगी आप लोगों ने। और ये रसोई है हमारी, ये रसोई ऐसे करके बनी है। फ्रिज अंदर ही रख दिया, फ्रिज की जगह छुड़वा दी थी, डबल सिंक लगवा दिया है, तो इस करके ये बनी हुई है। ये देख लो आप अच्छे से, मतलब सही बन गई है। ऊपर ये एक लेंटर डलवा दिया, एक नीचे डलवा दिया है, तो टाइल लगवा दी है इस पर, ऐसे करके ये टाइलें हैं। अभी साफ़ सफाई नहीं की है क्योंकि अभी काम बहुत रहता है, मिस्त्री लगे हुए हुए थे बाहर भी, तो कितनी सफाई कर लो तब भी ऐसा ही होना है। तो इस करके फिर हमने अभी सफाई की नहीं थी मम्मी ने, तो उस बोली कि बाद में ही करूँगी जब तक ये फाइनल नहीं हो जाता। और ये हमारी शॉप है, मतलब पहले थी जैसे, फिर अब तो जैसे सामान वगैरह रख दिया है। ये टायर वर्कर्स की शॉप थी हमारी, अभी भी है वैसे तो, करते रहते हैं काम। और ये दुकान में ही रख दिया वॉशिंग मशीन भी, क्योंकि अंदर फिर बाथरूम में तो जगह बहुत कम रह जाती है, तो इस वजह से ये दुकान में ही रखी है। यहाँ पे ये मतलब जनरेटर रखा ही है, बाहर का है जैसे सड़क पे ट्रैक्टर खड़ा हुआ है हमारा, आंगनबाड़ी है घर के सामने ही। तो ऐसे करके कुछ नज़ारा है हमारे घर का। तो बताना भाई कैसा लगा आप लोगों का हमारा घर। ठीक है भाई, जैसा जैसा है मतलब चल जाता है, गुजारा हो जाता है। तो आगे मिलती हूँ अच्छी सी वीडियो के साथ आप लोगों के से। तो वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ठीक है। Okay, bye bye, take care friends.